बिस्मिल्ला राखना राहिम, असलाम लेकुम स्टुडेंट्स बेटा, लास्ट टाइम आमने 9th क्लास की बायराजी में पढ़े थे factors के बारे में पढ़ा था जो के enzyme के काम पर affect होते हैं अब बेटा हमारे पास models है के enzyme basically काम किस तरह आसे करता है तो बेटा, दो models हमारे पास आये थे, दो models दिये करे थे, एक model के हलाता है lock and key model, दूसरा model के हलाता है induced fit model तो बेटा, पहले lock and key model को देखते हैं, 1894 में बेटा, एमिल फिशर ने ये lock and key model दिया था और इस model के according बेटा, हर enzyme जो है वो अपने substrate के लिए according specific होता है, उसके according अपना, उसकी shape specific होती है मतलब यहाँ पर अगर आप देखें, तो यह आपका substrate है, यह वो molecule है जिस पर enzyme में काम करना है और यह नीचे enzyme है तो यहाँ पर आप इसकी shape देख सकते हैं, यह किस तरह नीचे से सोटी सी इसकी shape निकली है, और side की इसकी shapes को देखें और enzyme उसी के according, उसी की shape की तरहां से adjust है, कि यह इसके अंदर आकर इस तरहां से fit हो, और enzyme अपना काम करके इसकी breakdown तरहे तो बेटा, Amil Fisher का यह मानना था, कि हर substrate की shape के according उसका एक enzyme होता है, और बेटा, यह जो second step है, जिसमें enzyme और substrate मिल जाते हैं, और enzyme अपना काम करना start करता है, यह step के लाता है, enzyme substrate complex, यह के लाता है, enzyme substrate complex, अब बेटा, next model को देखते हैं, induced fit model, induced fit model, बेटा, 1958 में, डैनियल कॉच्टनेंड में ने दिया था, तो बेटा, इस model के according, यहां पर आप देख सकते हैं, यह substrate है, और यह enzyme है, substrate की आप shape देखें, तो यह बेटा, कुछ थोड़ा सा आपके पास irregular सी shape में है, और enzyme की shape बदेखें तो यह उससे बिलकुल different है, उसकी shape क according नहीं है, तो डैनियल कॉच्टन का मानना यह था, कि enzyme जो है, बेशक हर काम के लिए, एक specific enzyme चाहिए, लेकिर हर substrate के लिए हम उसका specific enzyme नहीं दे सकते, क्योंकि अगर हम digestion की बात करें, तो उसमें लाखों करोडों substrate ने आकर अपना काम करवाना है, तो इतने enzymes हम नहीं available करवा सक तो उसके लिए, बेटा, क्या एक model दिया गया था, कि enzyme जो है, वो substrate के according अपनी shape को adjust कर लेता है, यानि जिस shape का, आपके पास enzyme का substrate है, उस ही shape में enzyme ढ़ल जाता है, और अपना काम करता है, मतलब यहां पर देखें, enzyme की shape different थी, और यहां पर आप देखें, enzyme की shape बिल्कुल substrate की shape क according हो गई है, और यह दुनों आपस में bind हो चुके हैं, तो बेटा, यह कहलाता है, enzyme substrate complex, next step बेटा, इसका होगा, उस next step में, यह enzyme जो है, अपना काम करके, substrate को दो पार्ट में तोड़ देगा, वो जैसा कि आपने यहां पर देखा, तो बेटा, आपकी बुक पर यह diagram गिवन नह इसी वज़ा से मैंने भी यहां पर डुड़ा नहीं की, तो आप बेटा, इसका आपकी बुक से देख लेते हैं,